Hello friends and welcome to SkillBuzz. तो दोस्तों, जब भी प्रेजेंटेशंस की बात आती है, 90% प्रेजेंटेशंस लोग अपने नाम से शुरुआत करते हैं। उसके बाद वो बताता है कि वो कहाँ से हैं और ये भी बताते हैं कि वो क्या करते हैं। और इसी टाइम के बीच ऑडियंस अपना फ़ोन निकाल के बिजी हो जाता है। और आप जब देखते हो ऐसे तो आपको भी समझ में आ जाता है कि लोग आपके प्रेजेंटेशन में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं है और आपका प्रेजेंटेशन बहुत ख़राब जाता है एट द एंड। तो इस वीडियो के थ्रू हम जानने की कोशिश करेंगे कि आप अपना प्रेजेंटेशन को और ज़्यादा अट्रैक्टिव कैसे बना सकते हो and at the same time आप प्रेजेंटेशन खत्म करने के बाद एक अच्छा इंप्रेशन कैसे छोड़ सकते हो। So my name is Sabyasachi and with no further dues let's begin. तो सबसे पहले हमारे चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर देना and please press the bell icon ताकि जो भी हम लोग वीडियोस आने वाले टाइम में अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको डायरेक्टली मिल जाए। We also have an Instagram channel by the name of SkillBuzz Official, जहां पे हम लोग डेली बेसिस में वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन और फैक्ट्स शेयर करते हैं। Do follow it as well. Getting back to the topic, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, किस तरीके से आप प्रेजेंटेशन को स्टार्ट करेंगे, क्योंकि स्टार्ट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपका प्रेजेंटेशन का स्टार्ट अच्छे से हुआ तो आपका बाकी का जो प्रेजेंटेशन का चीज है वो पूरी तरीके से एक मक्खन जैसी हो जाएगी, एकदम आराम से आप कर पाओगे। लेकिन स्टार्ट अगर खराब होता है, आप अगर ऑडियंस को अच्छे से एंगेज नहीं कर पाते हो स्टार्टिंग में, तो आप अपना कॉन्फिडेंस धीरे-धीरे लूज कर जाते हो। तो स्टार्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो स्टार्टिंग में क्या-क्या चीजें हमें ख्याल में रखनी चाहिए, what are the things we should be careful about at the start of the presentation. सबसे पहले ऑडियंस को जानिए। People don't care how much you know, people want to know how much you care. अगर आप ऑडियंस को नहीं जानेंगे, ऑडियंस का इंटरेस्ट को नहीं समझेंगे, तो आपका प्रेजेंटेशन कभी भी अट्रैक्टिव नहीं हो सकता है। हर ऑडियंस का अपना एक चॉइस होता है, depending on the genre of the audience. It might be a student, it might be a group of teachers, might be the stakeholders, whatever it is. Audience के बारे में एक हल्का सा रिसर्च कर लीजिए और समझ लीजिए कि इनको क्या स्टार्ट दे सकता हूं ताकि इनको मैं एंगेज कर सकता हूं अपने टॉक पे, क्योंकि सबका इंटरेस्ट एज के साथ डिफरेंट होता है और depending on the work also professions के हिसाब से भी डिफरेंट होता है। तो फर्स्ट थिंग, ऑडियंस को अच्छे से रिसर्च कर लो। दूसरा चीज, एंजाइटी। जब हम लोग फर्स्ट टाइम स्पीच देते हैं बहुत सारे लोगों के सामने, अक्सर ये चीज होता है कि हमारा जो मुंह है वो एकदम ड्राई हो जाता है। We feel our mouth getting completely dry. हमारा हैंड स्वेट करता है, राइट, स्टमक चर्न करता है, कभी-कभी तो पैर भी कांपता है। तो ये सारे नर्वसनेस क्यों आते हैं? बिकॉज वी गेट एंग्शियस कि हमारा प्रेजेंटेशन कैसा होगा। तो इसको कैसे ओवरकम करें? पहली बात, एंजाइटी को आप कंट्रोल नहीं कर सकते। It's an involuntary emotion that happens in your body. तो ओवरकम करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंटली एंजाइटी को एक्सेप्ट करो। अगर एंजाइटी को एक्सेप्ट करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये धीरे-धीरे रिड्यूस हो रहा है। अगर आप एंजाइटी को एक्सेप्ट नहीं करोगे और उसके बारे में ज्यादा सोचोगे तो एंजाइटी और ज्यादा बढ़ जाती है। तो एक्सेप्ट करो, let that flow of emotion get into your body. तो एक्सेप्ट करने पे आप समझेंगे कि धीरे-धीरे एंजाइटी अपने आप नीचे जा रही है, ठीक है। नेक्स्ट, स्टोरी। शायद मैं ये चीज पहला इंसान नहीं हूं जो ये चीज बोल रहा है, and I don't think I be the last one to say this, right. Story is something that everybody likes. किसी भी एज का हो, कोई भी प्रोफेशन में हो, स्टोरी अगर आप स्टोरी से स्टार्ट करते हो तो वो हमेशा आपके साथ एंगेज हो जाता है।
क्योंकि fact tells, story sells, right? Story सबसे अच्छा बेचती है। तो सबसे अच्छी तरीके से अगर आपको अपना प्रेजेंटेशन बेचना है तो start with a story. और you can do another thing and start with a shocking fact. And what I mean by shocking fact is, let's say आप एनर्जी को लेके एक डिस्कशन करना चाहते हो, तो एनर्जी के लेके डिस्कशन करोगे तो पहला चीज आप ये कर सकते हो कि आप स्टार्ट करो एनर्जी का डेफिनेशन के साथ। दूसरा चीज आप एक शॉकिंग फैक्ट बता सकते हो, एक इंटरेस्टिंग फैक्ट उस चीज को लेके। For example, the energy that is emitted by the sun in 1 minute is way more than the whole energy that is taken by complete earth in an year. कितने भी अप्लायंसेस हो जाए, इलेक्ट्रिसिटी देख लो, जितना भी सब एनर्जी यूज होता है हमारे कंप्लीट अर्थ में एक साल में, उससे ज्यादा एनर्जी सन एक मिनट में छोड़ती है। ये जब बोल के आप स्टार्ट करोगे तो लोग एक बार के लिए थॉट में एंगेज हो जाएगा, राइट? और इसी चीज से आपको एक अट्रैक्शन मिल जाएगी, लोग आपके साथ एंगेज हो जाएँगे। जब भी आपके प्रेजेंटेशन को लेके लोग सोचेंगे तो ज्यादा एंगेज हो जाएँगे, राइट? तो this is the best way you can start off. तो ये तीन चीज का आप इस्तेमाल कर सकते हो स्टार्टिंग में, ठीक है। Next comes the middle part, the body of the presentation. देखो, स्टार्ट एक बार अच्छा हो जाए तो जैसा मैंने कहा था बॉडी बहुत आसान हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे एक प्रिपेयर्ड कंटेंट को आप प्रेजेंट करोगे। लेकिन तब भी प्रेजेंटेशन में क्या-क्या चीजें ध्यान रखना है मिडिल पार्ट में। फर्स्ट इज क्वेश्चंस। आपको पूछना है लोगों से, ऐसा नहीं कि आप मोनोलॉगसली एक बात बोले जा रहे हो आपस में, तो वो राम कथा लगेगी, एक कहानी लगेगी। वो लोगों को कहानी पूरी तरीके से ऐसे सुनाना नहीं है एक ही बार में। लोगों को आपको जब एंगेज करना है तो उसको क्वेश्चंस पूछो आप, कुछ भी, जैसे कोई भी टॉपिक्स हो, आप किसी भी तरह के क्वेश्चंस पूछते हो, what do you think, what do you reckon, ये सारे चीज आप बीच-बीच में यूज करो अपने प्रेजेंटेशंस में, तो लोग भी एंगेज हो जाएँगे, ठीक है, लोग भी सोचने लगेंगे। दूसरा चीज, जब भी प्रेजेंटेशन आप करो तो विजुअल्स का इस्तेमाल करो। A picture is worth a thousand words, आपको शायद ये चीज पता होगा, राइट? तो विजुअल्स का, इंटरेस्टिंग विजुअल्स का इस्तेमाल करो ताकि लोग और ज्यादा एंगेज हो जाए। And third is voice modulations. तो जब आप बात करते हो, अगर एक वॉइस से अगर आप बात करोगे, एक ही तरीके का अगर आप वॉइस एनर्जी पूरे चीज में इस्तेमाल करोगे तो वो बहुत बोरिंग हो जाता है। तो मॉड्यूलेट योर वॉइस, जहां पे एम्फेसिस देना है वहां पे थोड़ा ज्यादा एम्फेसिस दो, जहां पे कम बोलना है वहां पे कम बोलो, जहां थोड़ा ज्यादा समझाना है ज्यादा समझाओ, जहां पे वॉइस का एनर्जी ज्यादा यूज करना है वहां पे ज्यादा यूज करो। तो ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। एक फ्लो, एक ही फ्लो में अगर आप बोलोगे तो अच्छा नहीं लगता है, कहीं ज्यादा एम्फेसाइज करके बोलोगे तो वो ज्यादा इंटरेस्टिंग लगता है। तो use your voice modulations. Then comes the end part, ठीक है। तो ये जब आपका स्टार्ट हो जाता है, फिर मिडिल पार्ट कंप्लीट हो जाता है, तो एक अच्छा फिनिश देना बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि वो इंप्रेशन क्रिएट हो लोग में। तो देखिए, बहुत तरह का प्रेजेंटेशंस होता है, तो there is no hard and fast rule की एंडिंग किस तरीके से हो, लेकिन तब भी मैं तीन चीज नोट डाउन किया हूं जो शायद आपको थोड़ा हेल्प कर सकता है। फर्स्ट इज एक्शंस। आप जब भी कोई ट्रेनिंग वाला काम करते हो, फॉर एग्जाम्पल अगर कोई सेल्स ट्रेनिंग चल रहा है, तो लास्ट में आप पूरा प्रेजेंटेशन के बाद आप बताओ कि क्या एक्शंस ऑडियंस को लेना चाहिए ताकि उनका सेल्स अच्छा हो, ठीक है। उनको एक फैक्ट बताओ that 80% of the sales takes at least 5 to 6 follow-ups. तो जब आप फॉलोअप कर रहे हो तो एक दो फॉलोअप के बाद छोड़ मत दो, सिक्स टू सेवन फॉलोअप्स के बाद आपका सेल क्लोज होता है, तो उस तरीके से आप एक्शन लो। या फिर लाइफ में बहुत सारे चैलेंजेस होते हैं, लेकिन चैलेंजेस को ओवरकम करना पड़ता है। And I wish you all the very best for the upcoming new year, ठीक है। तो आप एक अच्छा सा एक्शन बेसिस वाला एक थॉट प्रोवाइड करो, तो इससे क्या होता है कि लोग उस काम में, उस जो पूरा प्रेजेंटेशन आपको होता है उसके बाद उसका एक अच्छा इंपैक्ट छूटता है उसमें। दूसरा चीज, आप एक अच्छा सा समरी दे दो। जो भी चीज आप बोलते हो, बोलने के बाद अगर आप फिंगर काउंटिंग करके आप एक शॉर्ट शॉर्ट पॉइंट्स में बता दो कि क्या आपने बोला पूरा प्रेजेंटेशन में, तो लोगों को अच्छे से रिकैप हो जाता है पूरा चीज, और ये बहुत अच्छा एंडिंग है, ठीक है। कोई भी अगर आप एक्सप्लेनेशन वाला चीज बता रहे हो तो उसका एक क्विक समरी दे दो पॉइंट वाइज, ठीक है। और लोगों को बहुत अच्छा लगता है जब आप कोई चीज रिपीट करके एक रिकैप करा लेते हो, शॉर्ट रिकैप, ठीक है। And the last is the MLS technique. MLS technique मतलब जब आप कोई इंस्पिरेशनल, अ, प्रेजेंटेशन कर रहे हो या फिर कोई प्रॉब्लम से रिलेटेड कुछ बात कर रहे हो, तो उसमें तीन चीज हो सकते हैं। या तो आप उसको लेके आपने जो स्टोरी बताया, जो प्रेजेंटेशन बताया, उसका मॉरल आप समझाओ कि इस केस स्टडी, फॉर एग्जांपल अगर आप केस स्टडी बता रहे हो तो उसका मॉरल क्या है, उसका लेसन क्या है, वो आप समझाओ। या फिर आप अगर कोई प्रॉब्लम से रिलेटेड डिस्कशन कर रहे हो, कोई सोशल प्रॉब्लम है, कुछ भी इकोनॉमिकल प्रॉब्लम्स है, अगर कोई भी प्रॉब्लम लेके डिस्कशन कर रहे हो तो गिव द सोल्यूशन कि इसका सोल्यूशन क्या है। तो इस तरीके से अगर आप एंड करोगे तो एक बहुत ही थम्पिंग इंपैक्ट छोड़ के जाते हो आप। So these are the ways through which you make a strong presentation. मैंने इसको तीन हिस्सों में बांट दिया और हर एक चीज को मैंने सब यूनिट्स में बांटा है ताकि आप अच्छे से चीज को समझ सको। सो, कोई भी इंसान को अगर इस चीज में प्रॉब्लम होती है तो शेयर इट, उनको दिखाओ कि किस तरीके से आप प्रेजेंटेशंस और स्ट्रॉन्ग कर सकते हो। बहुत ऐसे फ्रेंड्स होते हैं जो स्ट्रगल करते हैं, so give them the idea of it. So thank you everyone, stay healthy and stay safe. And अगर आपको ये वीडियो पसंद आया please give it a like.